Hello friends, welcome to my channel Make Law Easy. Friends, आज हम transfer of property act जो है उसके सेक्शन सिक्स के बारे में बात करेंगे। इससे पहले हम सेक्शन फाइव, ठीक है, और जो आपका transfer of property act जो है उसके जो बेसिक कंसेप्ट्स वगैरह हैं, असेंशियल कंडीशंस जो होती हैं ट्रांसफ़र की, उनके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए हम बात करते हैं सेक्शन सिक्स ऑफ TPA. तो देखिए सेक्शन सिक्स ऑफ TPA जो है वो क्या बात करता है। सेक्शन सिक्स ऑफ TPA जो है वो आपका ऐसी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करता है जो कि ट्रांसफ़रेबल नहीं होती है, या हम कह सकते हैं जिनको ट्रांसफ़र नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा जो भी आपकी प्रॉपर्टीज़ होंगी वो ट्रांसफ़रेबल होती हैं। तो देखिए इसमें कौन-कौन सी आपकी चीज़ें होती हैं, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देती हूँ कि जैसे कि आपका स्पेस, स्पेस सक्सेशन जो होता है ये आपका ट्रांसफ़रेबल नहीं है, राइट ऑफ ईजमेंट ट्रांसफ़रेबल नहीं है, right of re entry transferable नहीं है, ठीक है ना। इसी के साथ साथ में आपका जो interest restricted to personal enjoyment, अगर कोई आपका पर्सनल एंजॉयमेंट के लिए कोई इंटरेस्ट है तो ठीक है ना, पर्सनल एंजॉयमेंट के लिए अगर कोई आपका रेस्ट्रिक्टेड इंटरेस्ट है तो वो भी आपका ट्रांसफ़रेबल नहीं है। Right of future maintenance transferable नहीं है। मेयर राइट टू स्यू जो है वो भी आपका ट्रांसफ़रेबल नहीं है। ऑफिसेस और सैलरीज जो है वो भी ट्रांसफ़रेबल नहीं है। इसके अलावा आपका ये कोई भी आपका ऐसा आ, मतलब कोई भी आपका बोलते नहीं किसी ऑब्जेक्ट के नेचर के अगेंस्ट, उसके नेचर के मतलब इन उसके इंटरेस्ट के अगेंस्ट अगर कोई आपका किसी तरीके का ट्रांसफ़र है तो वो भी आपका ट्रांसफ़रेबल नहीं होगा, ठीक है ना। और लास्ट में हम बात कर लें कि अगर मान लीजिए कोई अनलॉफुल ऑब्जेक्ट के लिए कोई किसी तरीके का ट्रांसफ़र अगर किया जा रहा है या अनलॉफुल कंसिडरेशन के लिए किया जा रहा है, ठीक है ना, जिसके जो कि आपकी अपोज्ड होती है पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट अगर वो ट्रांसफ़रेबल है तो वो आप ट्रांसफ़र होता है तो वो भी आपका परमिसिबल नहीं होगा। तो ये हमने आठ तरीके की हमने पढ़ ली कि कौन-कौन से आपके ट्रांसफ़रेबल नहीं होती है, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़। तो इसको हम वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं स्पेस सक्सेशनिस्ट की। तो स्पेस सक्सेशनिस्ट देखिए, अगर आप इसे पूरा पढ़ेंगे तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आपको लगेगा, तो मैं इसमें आपको एक लाइन बता देती हूँ कि जो आपकी इंपॉर्टेंट है। वो क्या लाइन है आपकी important, it implies to mere hope of succession. मतलब स्पेस सक्सेशनिस्ट का मतलब है कि अगर किसी पर्सन के पास, मतलब किसी पर्सन के पास कोई चांस है किसी दूसरे पर्सन की प्रॉपर्टी सक्सीड करने के लिए, या हम कह सकते हैं एज अ सक्सेसर उसके पास कोई चांस है किसी की प्रॉपर्टी सक्सीड करने के लिए, तो उसे हम कहते हैं स्पेस सक्सेशनिस्ट। तो ये जो स्पेस सक्सेशनिस्ट होता है, जो कि सिर्फ एक होप होती है सक्सेशन की, वो आपकी किसी भी तरीके की कोई प्रॉपर्टी नहीं होती है, इसलिए ये आपका ट्रांसफ़र ट्रांसफ़रेबल नहीं होती है। तो देखिए ये ये चीज़ आप ध्यान में रखिएगा कि इसमें एक बार देखिए टर्म आई है आपके किन्समैन। किन्समैन का मतलब क्या होता है कि जो आपके ब्लड रिलेशन में, मान लीजिए कोई ऐसा पर्सन जो कि आपके ब्लड रिलेशन में, मान लीजिए भला ही चाहे दूर, बहुत दूर के ब्लड रिलेशन में है, ठीक है ना, बट आपके ब्लड रिलेशन में है, उसकी डेथ हो जाती है और आपके पास में चांस बनता है कि प्रॉपर्टी आप उसकी सक्सीड करें, तो ये जो खाली चांस है ना आपका सब प्रॉपर्टी सक्सीड करने का, ये भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होता है। इसको मैं आपको एक तरीके से और समझा सकती हूँ। जैसे मान लीजिए मेरे ब्लड रिलेशन में किसी की डेथ हो गई, मतलब बहुत दूर के रिलेटिव है, है ना, और मेरे पास चांस है कि मैं उनकी प्रॉपर्टी सक्सीड करूँ, तो ये जो चांस है, मतलब अभी भी मुझे प्रॉपर्टी नहीं मिली है, सिर्फ मेरे पास में क्या है, चांस है कि हो सकता है वो प्रॉपर्टी मैं सक्सीड कर जाऊँ, उस उनकी प्रॉपर्टी की, मतलब एक तरीके से वो प्रॉपर्टी मुझे मिल जाए। तो ये जो चांस है, है ना, इसको मैं ट्रांसफ़र नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि मुझे अभी तक कोई प्रॉपर्टी मिली नहीं है, तो मैं ट्रांसफ़र किसे करूँगी। तो ऐसा जैसे आप वादा करते हैं ना, अब देखिए अगर वहाँ से मुझे कोई चीज़ मिलेगी तो मैं आपको दे दूँगा, जो चीज़ आपको मिली ही नहीं है उसको आप कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ओके, तो I hope आपको इसको समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं right of easement. Right of easement देखिए कि ये जो राइट ऑफ ईजमेंट होता है, राइट ऑफ ईजमेंट का मतलब क्या है कि किसी प्रॉपर्टी को एंजॉय करने के लिए जो हमें राइट मिलता है उसे हम राइट ऑफ ईजमेंट कहते हैं, ताकि उस प्रॉपर्टी तक हमारा एक्सेस जो है वो Easy हो जाए। देखिए जैसे आपका घर कहीं बनाया है, मान लीजिए कहीं आपका घर बनाया है, तो वो जो घर है, है ना, वो कहीं बीच ऐसी जगह में पड़ता है कि जो दो लोगों की प्रॉपर्टी से होके गुजरता है, तो आपको वहाँ अपने घर में जाने के लिए उन दो लोगों की प्रॉपर्टी तक आपको दो लोगों, लोगों की प्रॉपर्टी भी क्रॉस करनी पड़ेगी। जैसे मैं इसको समझाती हूँ आपको, थोड़ा सा बना के बता देती हूँ। मान लीजिए ये मेरा घर है, ठीक है ना, और ये जिस लैंड में है ना, ये जिस लैंड में है, ये किसी दो लोगों की लैंड, मतलब इस ऐसे है, ऐसा बना हुआ है कि दो लोगों की लैंड से मुझे क्रॉस होना पड़ेगा या किसी एक से मुझे रास्ता लेना पड़ेगा। तो ये जो आगे वाले लैंड वाले हैं ना, ये जो आगे वाले लैंड वाले पर्सन है, इनको मुझे रास्ता देना पड़ेगा, क्योंकि मेरा लैंड बैक साइड में है, तो मेरे को उनको, मतलब इन, ये लोग जो है मुझे रास्ता देने के लिए लायबल होंगे। तो ये जो आपका राइट होता है, ठीक है ना, ये क्या है, ये कोई राइट ऑफ ईजमेंट, मतलब किसी प्रॉपर्टी को बेनिफिशियली, बेनिफिशियल एंजॉयमेंट के लिए, है ना, जो राइट होता है उसे हम राइट ऑफ ईजमेंट कहते हैं। तो ये जो राइट ऑफ ईजमेंट होता है ना, ये भी ट्रांसफरेबल नहीं होता है। देखिए इसमें आपका टर्म आई है डोमिनेंट हेरिटेज और सर्विएंट हेरिटेज। तो डोमिनेंट हेरिटेज क्या होता है? डोमिनेंट हेरिटेज वो लैंड होता है जिसके बेनिफिशियल एंजॉयमेंट के लिए, ठीक है ना, वो राइट एग्जिस्ट करता है।
समझ में आया आपको? डोमिनेंट हेरिटेज का मतलब होता है वो लैंड जिसके बेनिफिशियल एंजॉयमेंट के लिए राइट एग्जिस्ट करता है। और सर्विएंट हेरिटेज क्या होता है? सर्विएंट हेरिटेज होता है जिसमें लाइबिलिटी इम्पोज की जा सकती है, मतलब लाइबिलिटी इम्पोज की जाती है, उसे हम सर्विएंट हेरिटेज कहते हैं। जैसे मैंने आपको समझाया ना कि मान लीजिए ये मेरा घर है, ये जिस लैंड में है, ठीक है ना, वो भाई इस जो ए है इसके लैंड से होकर गुजरता है, तो इसको ये जो ए है ये सर्विएंट हेरिटेज हो जाएगा, ये मेरा डोमिनेंट हेरिटेज हो जाएगा। ये जो ए है ना ये मुझे रास्ता देगा मेरे लैंड तक जाने के लिए। फाइन, अंडरस्टूड और नॉट ना। इसमें देखिए एक केस लॉ था आपका नरसिंह सहाय वर्सेस भगवान सहाय, ठीक है ना। तो इसमें क्या हेल्ड किया गया था कि the prohibition doesn't touch upon the creation of new easement, ठीक है ना। इसका मतलब है कि ये जो राइट ऑफ ईजमेंट तो ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है, मतलब जो राइट किसी को, राइट ऑफ ईजमेंट किसी को मिला है ना, वो किसी दूसरे को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता है। पर इसका मतलब ये नहीं है कि नए ईजमेंट राइट्स को बनाया ही ना जाए, ठीक है ना। समझ में आया? तो नरसिंह सहाय वर्सेस भगवान सहाय वाले जो केस था इसमें ये कहा गया कि कोई अपना राइट ऑफ ईजमेंट भला ही ट्रांसफ़र नहीं कर सकता, पर इसका मतलब ये नहीं है कि नए ईजमेंट राइट्स को नहीं बनाया जा सकता। अंडरस्टूड? अब हम बात करते हैं राइट ऑफ री एंट्री। देखिए राइट ऑफ री एंट्री का मतलब क्या है। देखिए जैसे आपने मान लीजिए अपनी प्रॉपर्टी किसी को दे रखी है, है ना, या आप कहीं और रहते हैं, आपनी प्रॉपर्टी किसी को दे रखी है, तो आप उसी प्रॉपर्टी पे जो ओनर है, प्रॉपर्टी का जो ओनर है वो उस पर जब आएगा तो उसे आप क्या कहेंगे, री एंट्री। उसके, उसके पास में ओनर जो होता है उसके पास में री एंट्री का राइट होता है। तो ये जो राइट ऑफ री एंट्री जो होता है ना, फाइन, ये भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होता है। राइट ऑफ जो री एंट्री होता है ये सिर्फ आपका जो ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी, ठीक है ना, ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी जो होता है वो उसके पास में होता है, क्योंकि जो राइट ऑफ री एंट्री है ये एक पर्सनल राइट होता है किसी इंडिविजुअल का, ठीक है ना, जो कि ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है। फाइन। और अगर मान लीजिए कि कोई अपना personal right of re entry, personal right of re entry अगर ट्रांसफ़र करता है तो वो इस, इस तरीके का कोई भी ट्रांसफ़र जो है वो वॉइड होएगा। क्या होएगा? वॉइड, मतलब कभी वो एग्जिस्ट करता ही नहीं था, तो इस तरीके से होगा कि वो भाई कभी एग्जिस्ट किया ही नहीं। तो इसको राइट ऑफ री एंट्री कैसे समझ सकते हैं? मान लीजिए ए है, ए किसी प्रॉपर्टी का ओनर है, ठीक है ना, किसी प्रॉपर्टी का, ये किसी प्रॉपर्टी है, इसका ओनर है, फाइन। तो ये ओनर है, ये इसका पर्सनल राइट है कि ये अपनी प्रॉपर्टी में री एंटर कर सकता है, कभी भी जा सकता है, फाइन। अगर एक बार उससे निकल गया तो उससे दोबारा उसमें जा भी सकता है। पर ये जो ए है ना, ये बी को अपना री एंट्री का राइट नहीं दे सकता।
फाइन, बी को अपना री एंट्री का राइट नहीं दे सकता, ये इसे नहीं बोल सकता कि जाओ तुम मेरे प्रॉपर्टी में जाओ क्योंकि मैं ओनर हूँ, ठीक है ना। राइट ऑफ री एंट्री किसके पास होता है? सिर्फ ओनर के पास होता है, वो उसका पर्सनल राइट होता है। अगर इस तरीके का कोई अगर राइट ट्रांसफ़र करता है तो वो आपका वॉइड माना जाएगा। अब बात करते हैं हम interest restricted to personal enjoyment. मान लीजिए कि कोई भी ऐसा इंटरेस्ट, ठीक है ना, कोई भी ऐसा इंटरेस्ट जो कि पर्सनल एंजॉयमेंट के लिए ही रेस्ट्रिक्टेड है, वो भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं हो सकता। An interest in the property restricted to personal enjoyment of the owner can not be transferred by him. ठीक है ना, ये क्या कहता है कि आपका जो आ, कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी, ठीक है ना, आ, किसी भी ऐसी प्रॉपर्टी में उस आ, किसी भी पर्सन का इंटरेस्ट जो कि सिर्फ ओनर की पर्सनल एंजॉयमेंट के लिए रेस्ट्रिक्ट किया गया है, वो भी ट्रांसफरेबल नहीं होता है। इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे रिलीजियस ऑफिसेज, ठीक है ना, सर्विसेज टेन्योर, ठीक है ना, इन इनएलिनेबल राज एटसेट्रा, ये भी आपको ट्रांसफ़र नहीं हो सकते हैं, ठीक है ना। अगर इस तरीके का कोई ट्रांसफ़र होता है तो वो भी आपका क्या होगा, वॉइड होगा। क्या होगा आपका, वॉइड होगा। फाइन। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट वन। देखिए अभी हमने कौन कौन से पढ़ लिए, एक हमने पढ़ लिया फर्स्ट वन स्पेस सक्सेशनिस्ट, दूसरा पढ़ा हमने राइट ऑफ ईजमेंट, तीसरा पढ़ा हमने राइट ऑफ री एंट्री, चौथा है हमारा, चौथा हमने पढ़ लिया है interest restricted to personal enjoyment, ये भी हम पढ़ चुके हैं। अब हम बात करते हैं पांचवे की, कि पांचवी कौन सा ऐसा आपका एक्सेप्शन है जिसमें आपको जो कि आपका ट्रांसफरेबल नहीं होता है, वो होता है आपका right to future maintenance, right to future maintenance. तो ये जो राइट टू फ्यूचर मेंटेनेंस है ना, जो राइट ऑफ फ्यूचर मेंटेनेंस है, ठीक है ना, ये राइट टू फ्यूचर मेंटेनेंस जो है ये भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होता है। फाइन। <coughs> चाहे वो कोई भी केस हो, चाहे वो किसी भी तरीके का हो, किसी भी तरीके से अराइज हो रहा हो, ठीक है ना, ये लिखा है ना इसमें आपको व्हाट्सएवर मैनर अराइजिंग, मतलब किसी भी तरीके से वो राइट आपका अराइज हो रहा हो वो भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होता है। तो यहाँ पर ये जो लिखा है ना व्हाट्सएवर मैनर अराइजिंग, मतलब किसी भी तरीके से अराइज हो रहा है, इसका बहुत वाइड मीनिंग है। और इसमें ऐसे केसेस भी आते हैं जो कि क्रिएट, मतलब ऐसे केसेस भी आते हैं जिसमें ये जो राइट है ना फ्यूचर मेंटेनेंस का, ये क्रिएट किया गया है किसी विल के ज़रिए, किसी कॉम्प्रोमाइज़ के ज़रिए या किसी डीड के ज़रिए। अब सिक्स वन है mere right to sue. Mere right, right to sue का मतलब होता है कि किसी के अगेंस्ट केस फाइल करना, ठीक है ना, वो आपका राइट टू स्यू होता है, मतलब किसी को स्यू करना, किसी के अगेंस्ट केस फाइल करना, फाइन, किसी को कोर्ट में लेके जाना।
तो ये जो मेयर राइट टू स्यू जो है वो भी एक पर्सनल राइट होता है किसी इंडिविजुअल का, और सिर्फ जो एग्रीव्ड पार्टी है वही इस राइट को एक्सरसाइज कर सकती है। मतलब जैसे मान लीजिए ए है, ए का पर्सनल कोई राइट है, ये ए का कोई बोलते नहीं आपका स्यू करने का, ठीक है ना, पर्सनल राइट है, ये उसका इंडिविजुअल राइट है, ओके। तो ये सिर्फ ए ही एक्सरसाइज कर सकता है, ये किसी दूसरे को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता कि भाई मेरे बदले तुम उसे स्यू कर दो। तो जिसको जो एग्रीव्ड पार्टी है, मतलब जिसको कोई नुकसान हुआ है या जो इस किसी वजह से अफेक्टेड हुआ है किसी दूसरे की वजह, किसी दूसरे के काम की वजह से या एक्ट की वजह से, तो सिर्फ वो एग्रीव्ड पार्टी जो है, ठीक है ना, जो कि अफेक्टेड पार्टी है, सिर्फ वही आपका इस राइट को एक्सरसाइज कर सकती है। ओके, अब हम बात करेंगे ऑफिसेस एंड सैलरीज। तो आपका सेवन वन है ऑफिसेस एंड सैलरीज। तो ऑफिसेस एंड सैलरीज में देखिए क्या है कि जो भी आपके पब्लिक ऑफिस होते हैं, ठीक है ना, या या पब्लिक ऑफिसर्स की जो सैलरी होती है, ठीक है ना, ये जो सैलरीज होती हैं चाहे वो कभी भी आपकी पेबल हो, वो भी आपके ट्रांसफ़र नहीं की जा सकती। ऐसा नहीं हो सकता कि मान लीजिए एक आपका कोई टीचर है स्कूल में, ठीक है ना, तो ऐसा नहीं हो सकता कि भाई वो दो महीने की छुट्टी चलेगी आप और अपनी जगह उसने किसी को रख दिया और बोल दिया कि इस मेरे को मतलब इस पर्सन को मेरे बदले की सैलरी दे देना क्योंकि मैं छुट्टी जा रहा हूँ, मेरे बदले ये काम करेगा। तो ऐसा नहीं हो सकता। ना ही अपनी पोस्ट पे वो कोई किसी दूसरे पर्सन को बिठा सकता है। मान लीजिए कोई कलेक्टर है, उसे कहीं जाना है बहुत ज़रूरी से, तो ऐसा नहीं है कि वो किसी दूसरे को बिठा देगा वहाँ पर कि भाई मेरी जगह तुम हो, ठीक है ना, क्योंकि वो भी तो भाई एग्ज़ाम पास करके पूरा एक प्रोसीजर से वहाँ पर पहुँचा है। तो अगर ऐसे ही वो किसी को बिठा देगा वहाँ पर अपनी जगह, तो उसकी वैलिडिटी क्या रह जाएगी, है ना। फाइन। तो ये जो आपका पब्लिक ऑफिस टर्म है वो आपका इस एक्ट में कहीं भी डिफाइन नहीं किया गया है। तो पब्लिक ऑफिस, अगर हम बात करें पब्लिक ऑफिस तो आपको पता ही है, है ना, और या या पब्लिक सर्वेंट आपको पता ही है कि पब्लिक ऑफिस क्या होता है, वो ऑफिस जहाँ पर जनता से रिलेटेड, मतलब जनता के बेनिफिट के लिए कार्य किए जाते हैं, फाइन। और पब्लिक ऑफिसर क्या हो गया आपका, जो ये सारे काम करता है for the benefit of the people, ठीक है ना। तो ये आपको समझ में आ गया कि जो पब्लिक ऑफिसेस और सैलरीज होती हैं वो भी आपके ट्रांसफरेबल नहीं होती हैं। और जो स्टाइपेंड होता है ना, स्टाइपेंड जिसे बोलते हैं ना आपका छात्रवृत्ति वगैरह जो मिलती है, ठीक है ना, या हम कह सकते हैं सॉरी स्टाइपेंड वगैरह जो मिलती है किसी को ना, फाइन। स्टाइपेंड क्या कहेंगे हिंदी में, I don't know, stipend का मेरे को हिंदी नहीं आ रहा है, बट स्टाइपेंड देखा है आपने, जैसे आप बोलते नहीं है, क्या कहेंगे इसको, हाँ तो स्टाइपेंड आपका जैसे वजीफ़ा मिलता है ना, फाइन, जैसे आपने देखा होगा स्कॉलरशिप, सॉरी स्कॉलरशिप टाइप का, ठीक है ना। तो स्टाइपेंड अलॉट जो कि आपका स्टाइपेंड दी जाती है, जो कि आपके ये नेवल या मिलिट्री, ठीक है, एयर फोर्सेज या सिविल पेंशनर वगैरह जो गवर्नमेंट के जो होते हैं ना, ठीक है, उनको जो उनको जो पेंशन्स वगैरह मिलती हैं या पॉलिटिकल पेंशन्स वगैरह मिलती है, फाइन, ये सारी चीज़ें जो है वो भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होती हैं, फाइन। तो ये हमारा हो गया। अब हम लास्ट पढ़ रहे हैं आपका oppose to the nature of interest, no not last, this is seventh one, oppose to the nature of interest. तो oppose to the nature of interest का मतलब है, देखिए इसे मैं आपको समझाती हूँ कि कोई भी ऐसी चीज़, ठीक है ना, ठीक है ना, जो जैसे कि आपका इसमें एक टर्म आपको नज़र आ रही होगी रेस कम्युनिस, ठीक है ना, कोई भी ऐसी चीज़, रेस कम्युनिस का मतलब क्या होता है कि ऐसी ऐसे ऑब्जेक्ट या ऐसी चीज़ें जिनका कोई पर्टिकुलर ओनर नहीं होता है, राइट, जिनका कोई पर्टिकुलर ओनर नहीं होता है और वो सबको बिलोंग करती है, मतलब वो सबके लिए होती है, हर पर्सन के लिए होती है, सबके लिए एक जैसी होती है, ठीक है ना। जैसे इसके एग्जाम्पल है एयर, वाटर, सनलाइट एटसेट्रा, ये सबके लिए कहते हैं रेस कम्युनिस होती है जो सबके लिए होती है। तो ये अगर मान लीजिए इसके अगेंस्ट, ठीक है ना, इसके नेचर के अगेंस्ट अगर कोई किसी को एयर जो है किसी को क्या करना चाहे, ट्रांसफ़र करना चाहे, या बोलते भाई मेरे हिस्से की एयर ले लो या मेरे हिस्से का पानी ले लो या सनलाइट ले लो, ठीक है, ये सारी चीज़ें ये भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होती है। तो जो रेस कम्युनिस्ट जो होती हैं, है ना, रेस कम्युनिस्ट मतलब ऐसी चीज़, ऐसी ऐसे ऑब्जेक्ट्स, ऐसी चीज़ें जो कि आपका किसी एक को बिलोंग नहीं करती, सबके लिए वो एक जैसी होती हैं, वो भी आपकी ट्रांसफरेबल नहीं होती हैं। क्यों? क्योंकि वो उनके नेचर के, इस तरीके का ट्रांसफ़र उनके नेचर के, जो उनका नेचर है उसके अगेंस्ट होता है, उसके इंटरेस्ट के अगेंस्ट होता है। इसी तरीके से आपका रेस्ट, रेस एक्स्ट्रा कॉमर्सियम जो है, इसका मतलब क्या होता है कि it means things throughout of commerce, ठीक है ना। इसमें क्या होता है कि ऐसी प्रॉपर्टीज़ जो कि आपका मान लीजिए आपने डाइटी किसी बोलते देवी देवताओं को दी गई है, आ, को दी है, डेडिकेट की है, ठीक है ना, तो वो भी आपका ट्रांसफरेबल नहीं होती है। तो रेस कम्युनिस और रेस एक्स्ट्रा कमर्शियम जो है ये हमें ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि अगर किसी ऑब्जेक्ट के नेचर के अगेंस्ट या उसके इंटरेस्ट के अगेंस्ट, ठीक है ना, उसको ट्रांसफ़र किया जाता है तो वो भी आपका ट्रांस ट्रांसफ़र नहीं होता है, फाइन, ट्रांसफ़र वैलिड नहीं होता है। अब इसमें हमने लास्ट क्या पढ़ना है कि ट्रांसफ़र अगर किसी अनलॉफुल ऑब्जेक्ट के लिए किया जाता है या किसी अनलॉफुल कंसिडरेशन के लिए किया जाता है या फिर वो आपका किसी पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट है, तो उस तरीके का ट्रांसफ़र भी जो है वो परमिसिबल नहीं होता है। इसका एग्जाम्पल है कि मान लीजिए किसी प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र जो है वो आपका किसी को प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र किया जाता है और वो एक ब्रोथल मतलब जो होते नहीं है वैश्यवृत्ति के लिए यूज़ किया जाता है, तो ये आपका वैलिड ट्रांसफ़र नहीं होगा, ये एक वैलिड ट्रांसफ़र नहीं होगा। Fine. Section 23 of Indian contract act जो है ना वो आपका क्या प्रोवाइड करता है कि जो कंसिडरेशन होती है या ऑब्जेक्ट अगर आपका अनलॉफुल है, ठीक है ना, कोई अगर आपकी जो भी कंसिडरेशन है या ऑब्जेक्ट है, ठीक है ना, वो आपका अनलॉफुल है या फिर किसी लॉ ने उसे फॉरबिड कर रखा है, फाइन, या फ्रॉडुलेंट है, इमोरल है, ठीक है, या फिर, ठीक है, it defeats the provision of any law, वो किसी भी लॉ के प्रोविज़न को डिफीट करता है, पब्लिक पॉलिसीज़ के अगेंस्ट है, ठीक है ना, और या फिर इससे किसी पर्सन या प्रॉपर्टी, किसी पर्सन की प्रॉपर्टी जो है ना उसको नुकसान होता है, तो ये इस तरीके के सारे ट्रांसफ़र जो है वो आपके वैलिड नहीं होंगे, वो आपके वॉइड होंगे। फाइन। तो फ्रेंड्स ये हमारा transfer of property act का सेक्शन 6 कंप्लीट हो गया। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। तो प्लीज़ अगर समझ में आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Okay, thank you very.